स्री शिवाय नमस्तु भ्याम दोस्तो आप सभी लोग जानते हैं कि 13 माई 2024 को है वैसाक महीने का बड़ा सोमवार और दोस्तो इसी वैसाक महीने के बड़े सोमवार को पंडी जी ने दुजिश्वर महादेव का एक बहुती बड़ा उपाय बताया है जो कि पुराना नहीं बल पंडी जी बड़ा बताया है क्योंकि दोस्तो इस उपाय को सभी लोग कर सकते हैं जिनके जीवन में जिनकी कोई मनोकाम ना हो जिनकी कोई दुखर परिशानी हो या जिनकी कोई भी समस्या हो, किसी भी तरह की समस्या हो, सारी प्रकार की दुखर परिशानियों के लिए आप इस दुजिश्वर महादेव बाले उपाय को कर सकते हैं पर दोस्तों इस उपाय को आपको अच्छे से करना पड़ेगा, सही से करना पड़ेगा और समझना पड़ेगा तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि इस दुजिश्वर महादेव वाले उपाय को आपको कैसे करना है सबसे पहले चीज दोस्तों यह उपाय बहुत आसान है पर दोस्तों जो व्यक्ति इस उपाय को अच्छे से सुनेगा वही इस उपाय को अच्छे से कर भी पाएगा है ना तो देखो सबसे पहले चीज ये वाला जो उपाय है ये एक दिन नहीं होगा ये लगातार 5-6 दिन तक आप लोगों करना पड़ेगा ऐसा नहीं कि सर्फ आपने सोमवार के दिन कर लिया विशेश रूप से ये वैसाक महीने का सोमवार है इसलिए हम आपको बता रहे हैं बाकि आप ये उपाय जिस दिन भी सुन रहे हो वही उस दिन से लेकर आप 5-6 दिन तक आप लोग ये वाला उपाय लगातार करना आपको इस उपाय को करने का फल जरूर मिलेगा अप इस उपाय में आपको करना क्या है वो आप लोग सबसे पहले या पर सुन लिजिए देखिए इस उपाय को करने के लिए सबसे पहले आपको एक लोटा जल यहाँ पर लेना पड़ेगा, देखो वैसाक का महीना है, पंडी जी ने वैसे ही बोलकर रखा हुआ है, कि इस वैसाक के महीने में आप साधरन जल ना लेकर आप लोग मिट्टी का जल लिया करो, है ना मिट्टी का तामबे के लोटे में भर कर इसे फिरम शिप जी के मंदिर में जाकर चढ़ा कर आए, ठीक है, तो इस उपाय में आप लोग इसी जल का प्रयोक करना, बाकी आप इस जल में साधरन जल का भी प्रयोक कर सकते हो, रोज सुबा जहां आप अपने घर के परिंडे से जो पानी ल उपाय को कर सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इस उपाय को घर के सभी सदस्यों को करने की जरूत नहीं है, इस बात का ध्यान रखना है ना, उसके बाद में दोस्तों ये वाला उपाय पांस से छे दिन तक होगा, पांस दिन भी कर सकते हो, और छे दिन भी कर सकते ह और दोस्तो यह वाला जो उपाय है यह सुभा के समय होगा क्योंकि इस उपाय में हमें भगवाएं शिव जी की शिवलिंग पर जल चढ़ाना है इसलिए आप लोगों को इस बात का ध्यान रखना है और दोस्तो दुजिश्वर महादेव जी का नाम भी आपने पहले बार सुन होगा तो इसी से आप लोग पता लगा सकते हैं कि यह उपाय बिल्कुल नया है तो दोस्तो इस उपाय में जो सबसे ज़रूरी चीज है वो दुजिश्वर महादेव जी का नाम ही है इसलिए आप लोगों को इस नाम को विशेश रूप से ध्यान रखना है और याद रखना या लिखकर आप लोगों को रख सकते हो ठीक है तो इसके बाद में आपको क्या करना है सबसे पहले अपना वहे एक लूटा जल तयार करना विशेश रूप से हम आपसे कहेंगे कि वह मिट्टी का जल होना चाहिए तो जादा अच्छा है बाकी सादा जल भी ले सकते हो आप अपने इस उपाय को शुरू कर सकते हो ठीक है तो सबसे पहले दिन आप लोगों को सुभा सुभा उठना है अपना जो जल है उस जल के पास में जाना है जो जल आप लोग रात्री में रखोगे वो अपने घर के परिंडे के पास में रखोगे इस पात का ध्यान रखना तो जैसे आप लोग अपने घर के परिंडे के पास में आते हो तो इसके बाद में आपको अपने जल को लोटे के अंदर डाल लेना है और डालने के बाद में क्या करना है कि इस जल को तैयार करके शुद्धता का विशेश रूप से ध्यान करके स्तनान करके आप लोगों को इस उसके बाद में आप लोगों को अपना यह वाला उपाय शुरू करना है दोस्तों आप लोग यह मत समझना कि यह जो जल हम लेकर आए हैं यह मातर शिवलिंग के ऊपर दुजिश्वर महादेव जी के नाम से चढ़ा देंगे ऐसा यहां पर बिलकुल भी नहीं होने वाला है इ उसके बाद में दोस्तों आप सबसे पहले चीज यह देखना कि शिवलिंग पर जब हम जल चढ़ाते तो जल बहता हुआ जलाधारी से नीचे गर जाता है तो आपको यह वाला जो जल है यह शिवलिंग के ऊपर नहीं चढ़ाना है पहले चढ़ाना शुरू कहां से करना है जहां से जल बहता है और जलाधारी से बिलकुल नीचे गरता है वो जो इस्तान जहां से जल बिलकुल नीचे गरता है जलाधारी की ऊपर ठीक है तो उस जगह से आप लोगों को यह वाला जल चढ़ाना शुरू करना है समझ गए आप लोग जहां से जल बिलकुल जलाधारी से होते हुए एक धारा से बनाते हुग बस शिवलेंके ऊपर आप लोगोंको जल नहीं चड़ाणा है और शिवलेंक के पूरे गोलम गोल की जलदहरी को जो है आप लोगोंको फिक जल चड़ा कर वापस से तो देखो जलाधारी से अपने जल चढ़ाना शुरू किया तो भाई पूरे गनेश जी वाल इस्थान से होते हुए शिवलिंग के पीशे से होते हुए और साइट से होते हुए वापस से आप लोगों को यहीं पर आ जाना है जहां से अपने जल को चढ़ाना शुरू किया दा को लेकर आ जाईए उसके बाद में इस जल की धारा को आपको सीधा शेव जी की शेव लेंगे की ऊपर चढ़ाना शुरू कर देना है कब करना है जब आप लोग एक बार पूरा जलाधारी का चक्कर लगा कर वापस जहां से अपने जल चढ़ाना शुरू किया था वहां पर आ चढ़ जाता है अब यहां पर सबसे बड़ी बात यह है कि आपने नाम तो यहां पर लिया ही नहीं इस जल को चढ़ाते समय आपको दुझेश्वर महादेव जी का नाम लेते ही रहना है रुकना नहीं है जब तक आपका यह उपाय पूरा ना हो जाए दुझेश्वर महाद जो जल है यह चढ़ जाए उसके बाद ही आपको मनोकाम न बोलनी है और जल को चढ़ाते समय अपनी धारा को चढ़ाते समय शिव जी की शिवलिंग की उपर और जलाधारी की उपर दुझेश्वर महादेव जी का नाम आपको लेते ना जरूर है अगर आप नाम नहीं तो फिर उपाय काम नहीं करेगा वरना जल तो आप वैसे भी चढ़ाते हो पर दुजिश्वर महादेव जी का नाम यहाँ पर बहुत ही अलग है और इस उपाय का विशेश यहाँ पर वही फल देगा ठीक है तो इसलिए आप लोगों को भगवान का नाम लेना है और फिर उसक उपाय कर रहे हो दुजिश्वर महादेव जी वाला उपाय कर रहे हो तो मात्र भगवान के सामने दो मिनिट बैटकर दुजिश्वर महादेव जी का नाम के आप लोग जाप जरूर कर लेना आप विश्वास मानों आपकी जो भी मनोकामना होगी आप भगवान से नहीं भी प ही बोलोगे तो भी आपकी जो भी दुक और परेशानी होगी मनोगाम नहोगी वो अपने आप ही तूर होना शुरू हो जाएगी और आपकी जीवन में खुशी आना शुरू हो जाएगी और अगर आप लोग इस वाले उपाय को अपने घर की शुकह और शान्ती के लिए कर रहे हो तो भई आप लोगों के घर में शुकह और शान्ती आना भी शुरू हो जाएगी अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग एक बास सुनिये कि यह जो उपाय है यह हम वापस आपको बता रहे हैं कि यह एक बार नहीं होगा बलकि 5-6 दिन तक होगा 5-6 दिन तक सुभा सुभा के समय ही आप लोगों को यह वाला उपाय करना है और सुभा के 10-11-12 बज़े तक भी अगर आप उपाय करोगे तो भी आपको उपाय का फल मिलेगा पर इस से जदा देरी मत करना ठीक है बस दोस्तों यहाँ पर यह वाला उपाय पूरा हो जाता है और इस उपाय को करने का जो फल है वो आपको बहुत ही जल्द मिल जाएगा क्योंकि आप इस उपाय को वैसा के महीने में कर रहे हो बाकि पंड़ जी ने ऐसा कुछ भी नहीं बोला है कि आपको इस उपाय को इसी आमाई श्रीवाई जय बुल्याबा स्री श्रीवाई नमस्तू भ्याम